Hello children, myself Jagdamba Singh welcomes you all in POLITICAL SCIENCE class. We are continuing with chapter number 1, which is the Cold War and the Non-Aligned Movement. इससे प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने arena of Cold War discuss किया था। आज हम लोग जिस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर में वो है चैलेंजेस टू बाइपोलैरिटी। इसको हम लोग आज समझेंगे कि ये क्या है। तो आइए शुरू करते हैं। The Cold War was tended to divide the world into two rival alliances. इस बात को हम लोगों ने इस चैप्टर में बहुत अच्छी तरह से समझ लिया है कि at the time of Cold War the world was divided into two blocks. One was with US and other was with USSR. तो अब यहाँ तक बातों को समझने के बाद अब आगे हम लोग देखते हैं कि the non align offered the newly discolonized countries of Asia, Africa and Latin America a third option not to join either alliances. अब दो जो ब्लॉक्स बने थे, दो जो सुपर पावर्स थे, उन लोगों ने अपने अपने अलायंस बना लिए और लगभग पूरा यूरोप डिवाइड हो गया और एशिया के भी बहुत सारे देश उनके साथ जुड़ गए। लेकिन उस समय, उस दौर में कुछ, यानी कि 1945 के बाद जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड समाप्त हुआ, उसके बाद बहुत सारे देश आज़ाद हो रहे थे, उनको न्यूली इंडिपेंडेंस मिल रहा था, यानी कि कॉलोनी जो बनी हुई थी ब्रिटेन की, फ्रांस की, उससे उनको मुक्ति मिल रही थी और वो चाहते थे कि वो इंडिपेंडेंट रहें। लेकिन अब वर्ल्ड की ये मांग थी कि अगर आप एज ए कंट्री हैं तो you have to choose any one of the alliances, या तो आप यूएस के साथ जाइए या फिर सोवियत यूनियन के साथ जाइए। इस बंधन में वो नए देश भी थे जो अभी-अभी इंडिपेंडेंस पा रहे थे। उनको ये बात का डर था कि कहीं उनका इंडिपेंडेंस फिर से ना चला जाए और फिर से वो गुलाम ना हो जाए इन बड़े-बड़े कंट्रीज़ के बीच में, क्योंकि अभी वो, वो एकदम इन्फेंट स्थिति में थे, न्यूली बॉर्न थे वो लोग। तो ऐसी स्थिति में उ-, उन देशों के जो लीडर्स थे वो रिस्क नहीं लेना चाहते थे कि कोई रिस्क लिया जाए और इन बड़े-बड़े ब्लॉक्स को ज्वाइन किया जाए। तो उनमें से एक कंट्री इंडिया भी थी उस समय, और इंडिया के उस समय प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू जी थे। तो आइए देखते हैं कि इन नॉन अलायंस कंट्री ने क्या डिसाइड किया। The non alliance offered the newly discolonized countries of Asia, Africa and Latin America. तो ये इन लोगों ने मिल करके, अ, ये निर्णय किया कि वो एक, अ, अलग ग्रुप बनाएंगे, अलग अलायंस बनाएंगे और उसका नाम रखा उन्होंने नॉन अलायंस। और उन्होंने जो न्यू इंडिपेंडेंस पा रहे थे देश उस समय, उन जैसे एशिया के कुछ देश थे, अफ्रीकन देश थे और लैटिन अमेरिका के कुछ देश थे, तो इन देशों के लिए एक नया ऑफर था नैम के रूप में कि अगर वो इन दोनों अलायंस को ज्वाइन न करना चाहते हों तो उनके लिए एक और ऑप्शन मौजूद है as a non align, non, non align के रूप में एक और ऑप्शन उनके सामने था कि अगर वो ये दोनों ब्लॉक्स को नहीं चुनना चाहते हैं, दोनों ग्रुप्स को नहीं चुनना चाहते हैं, तो वो एक तीसरे ग्रुप को चुन सकते थे। The roots of NAM went back to the friendship between the three leaders, Yugoslavia's Josip Broz Tito, ये युगोस्लाविया के थे, और India's Jawaharlal Nehru and Egypt leader Gamal Abdel Nasser. ये तीन लीडर्स वर्ल्ड के ऐसे थे, एक उसमें से युगोस्लाविया के थे, एक हम लोग के प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू जी, और एक जो थे वो इजिप्ट के जो प्राइम मिनिस्टर थे उस समय वो। ये तीन लोगों ने मुख्य रूप से ये डिसाइड किया कि एक ग्रुप बनाई जाए जो थर्ड अलायंस के रूप में हो, और इसमें इसको हम लोग नाम देंगे नॉन अलायंस। तो who held a meeting in 1957, और इन तीनों लोगों ने बैठ करके मीटिंग की इन 1956। Indonesia's Sukarno and Ghana's Kwame Nkrumah strongly supported them. ये दो लीडर्स और इनके साथ जुड़ गए, यानी तीन पहले से थे और दो ये लीडर्स और जुड़ गए। उसमें इंडोनेशिया और घाना के प्रधानमंत्री जो थे उस समय, यानी कि वहाँ के जो लीडर थे वो भी इनके साथ जुड़ गए। तो ये पांच लोग की एक टीम बनी और इनका ही निर्णय था कि वो एक थर्ड अलायंस बनाएंगे वर्ल्ड में जो इन दोनों ग्रुप से अलग होगा। These five leaders come to be known as the five founders of NAM, और इन्हीं को हम लोग नैम के फाउंडर्स के रूप में जानते हैं। ये पांच लीडर मुख्य तौर पे थे जो नैम के फाउंडर लीडर कहे जा सकते हैं। तो इस तरह हम लोग देखते हैं कि एक थर्ड ऑप्शन वर्ल्ड के देशों के लिए मिला और वो मिला नैम के रूप में, जिसमें से इंडिया का भी, India one of the founder members था नैम का। The first non-aligned summit was held in Belgrade, capital of Serbia, in 1961. 1961 में नैम की पहली समिट हुई और वो जगह था बेलग्रेड, कैपिटल ऑफ सीर्बिया। यहाँ पर पहली समिट नैम की की गई जो 1960 में, 1960 में हुई। These were the three big points of summit. तीन मुख्य मुद्दों पे वहाँ पे चर्चा हुई। उन तीन मुद्दों को हम लोग आइए समझते हैं। पहला था cooperation among this five countries. जो ये पांच फाउंडर कंट्रीज थे उनके बीच हमेशा कॉपरेशन बना रहे, इस बात को लेकर उनके बीच में चर्चाएं हुई।
दूसरी बात, growing cold war tension and its widening arena. जिस तरह से COLD WAR ग्रो कर रहा था और उसके कारण जो टेंशन्स ग्रो कर रहे थे पूरे वर्ल्ड में, इसके अलावा जिस तरह से वर्ल्ड वॉर का एरिना बड़ा होता जा रहा था, इन सारी चीज़ों पे इन नैम के पहले समिट में चर्चाएँ हुई। तीसरी पॉइंट थी the dramatic entry of many newly decolonised African countries into the international arena. उस समय कुछ अफ्रीकन कंट्रीज़ को इंडिपेंडेंस मिल रही थी, वो डिकोलोनाइज हो रहे थे और उन्होंने अचानक से 16 कंट्रीज़ ने 1960 में यूएन को ज्वाइन किया। तो नैम की नज़र इन सारी चीज़ों पर बनी हुई थी, तो ये इनके बीच में भी ये चर्चाएँ हुई कि इन अफ्रीकन कंट्रीज़ को भी नैम की सदस्यता दी जानी चाहिए या उनको इसमें, इस ग्रुप में शामिल कर लेना चाहिए। इस बात पे भी ये तीन पॉइंट्स जो थे इन पे चर्चाएँ हुई, जिनमें से पहला जो था वो कि कॉपरेशन बना रहे इन पांच कंट्रीज़ जो फाउंडर कंट्रीज़ हैं नैम के। दूसरी बात थी कि जो COLD WAR के कारण जो टेंशन फैल रहा है वर्ल्ड वाइड और उसकी जो एरिना बड़ी होती जा रही है उस पर भी चर्चा हुई। और प्लस जो 16 अफ्रीकन कंट्रीज़ डिकोलोनाइज होने के बाद यूएन को ज्वाइन किए इन 1960, तो इनका विचार था कि उनको नैम के अंदर भी ले आ जाए, तो उस विषय पर भी बातें हुई। The first summit was attended by 25 members state. जो पहली समिट हुई 1961 में पहली समिट हुई, उसमें सिर्फ 25 स्टेट्स के स्टेट्स ही मेंबर्स थे नैम के, यानी सिर्फ 25 सदस्य ही इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे, इसके मेंबर्स थे नैम के। The last meeting, the seventeen summit was held in Venezuela in nineteen sixteen, uh, two thousand sixteen, sorry, 2016। तो 60 से लेकर के जब 2016 आने तक इन वर्षों के बीच में हम देखते हैं कि बहुत तेज़ी के साथ नैम के साथ उनके मेंबर्स कंट्रीज जुड़े। तो it included 120 member state and 17 observer countries. इनके 120 मेंबर्स हो चुके थे 2016 में, यानी 2016 आते आते नैम कंट्रीज 120 हो चुकी थी और उनके ऑब्जर्वर कंट्रीज जो थे वो 17 थे। यानी कि जो पहले 5 ऑब्जर्वर थे कंट्रीज पहले समिट में, यानी कि 5 जो फाउंडर्स थे वही थे मेन ऑब्जर्वर, और अब जो है उसमें ऑब्जर्वर की संख्या भी बढ़ चुकी थी और वो 17 मेंबर्स हो चुके। तो हम लोग देख रहे हैं कि नैम किस तरह से आगे बढ़ा और उसका प्रेजेंस जो है कहीं ना कहीं इन दो सुपर पावर्स के ऊपर भी उनका प्रभाव निश्चित रूप से पड़ा। इसको हम लोग आगे समझने की कोशिश करेंगे। The non alignment grew into a popular international movement. धीरे धीरे ये जो नॉन अलाइनमेंट था, वो एक पॉपुलर MOVEMENT के रूप में उभर करके सामने आया वर्ल्ड में। Countries of various different political systems and interest join it. इसमें बहुत सारे इंटरेस्ट वाले, अलग अलग इंटरेस्ट वाले और पॉलिटिकल स्ट्रीम भी उनकी अलग अलग थी, ऐसे कंट्रीज आकर के नॉन अलाइनमेंट में जुड़ गए। तो जिस तरह से हम लोग देखते हैं कि 1960 में ये केवल 25 मेंबर्स की एक एलाई थी, जो कि 2016 आते आते ये इसके मेंबर्स की संख्या जो है वो 120 तक बढ़कर चली गई। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि बहुत पॉपुलर हुआ इस पीरियड के दौरान और बहुत सारे कंट्रीज़ उसको ज्वाइन किए। तो जो कंट्रीज़ इसको ज्वाइन कर रहे थे वो कंट्रीज़ जो थे उनकी डिफ, डिफरेंट पॉलिटिकल स्ट्रीम से वो कंट्रीज़ आ रहे थे। उनकी पॉलिटिकल स्ट्रीम बिल्कुल डिफरेंट टाइप की थी और उनके इंटरेस्ट भी जो थे वो भी डिफरेंट थे। तो बहुत सारी वेराइटीज़ हो गई थी नैम के अंदर कंट्रीज़ की। This made the movement less homogeneous, और जैसे कि हम मैंने बताया कि वो लेस होमोजीनियस हो गई, यानी कि वो उसमें बहुत सारी वेराइटीज़ जुड़ गई और उसमें एक प्रकार का समरसता नहीं रहा, वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की उसमें कंट्रीज थी। And also made it more difficult difficult to define it very neat and precise terms. और इसको नैम को डिफाइन करना साफ सुथरे और प्रिसाइज ढंग से ये बड़ा मुश्किल काम हो गया था, क्योंकि ये अब होमोजीनियस नहीं थी, इसमें एक समानता के कंट्रीज़ नहीं थे, हर प्रकार की कंट्रीज़ आके इससे जुड़ी, जिनके पॉलिटिकल एस्पिरेशंस अलग थे और जिनके इंटरेस्ट अलग थे। तो हम लोग देख रहे हैं कि अलग-अलग कंट्रीज़ इससे जुड़ी, जिससे इसका जो एक रूप था वो होमोजीनियस नहीं रहा। तो अब इसको बहुत नीट और प्रिसाइज ढंग से इसको अगर डिफाइन किया जाए कि नैम क्या है, तो ये बड़ा मुश्किल काम उस समय लग रहा था कि ये बड़ी मुश्किल काम है। What did it really stand for, कि ये किस चीज़ के लिए बनी है, क्या है ये नैम है क्या, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन उस समय उभर करके सामने आ रहा था। तो NAM was easier to define in terms of, अगर नैम को समझना है तो इस टर्म को समझना जरूरी होगा कि व्हाट इट वाज नॉट, यानी कि क्वेश्चन को अगर उल्टा कर दिया जाए, जो लोग पूछ रहे हैं कि नैम क्या है, उनसे अगर पूछा जाए कि नैम क्या नहीं है ये पूछो, तो नैम क्या नहीं है ये पूछने पर इसका आंसर बड़ा सही आता है कि it was not about being a member of an alliance, कि वो दो जो ग्रुप्स थे, जो सुपर पावर्स थे ड्यूरिंग द COLD WAR, उन, उनका एलाई ये नहीं है। यानी कि इस, इस ग्रुप में जो कंट्रीज़ हैं वो ना तो यूएस के, को बिलोंग करते हैं, उस ग्रुप को बिलोंग करते हैं, ना ही वो सोवियत यूनियन के ग्रुप को बिलोंग करते हैं। यानी कि ये एक डिफरेंट ग्रुप है जो इन दोनों ग्रुप को नहीं मानता है या इन दोनों ग्रुप का हिस्सा नहीं है, वो नॉन अलाइन है। नॉन अलाइन का मतलब ही ये होता है कि वो किसी एलाई का ग्रुप नहीं है। और उस समय दो ही सुपर पावर्स थे जिनके ग्रुप्स थे, एक यूएस का ग्रुप था, एक सोवियत यूनियन का ग्रुप था। तो इन दोनों ग्रुप्स को जो नहीं ज्वाइन किया और एक तीसरे ग्रुप को ज्वाइन किया, तो वो उसने नॉन अलाइन ग्रुप को ज्वाइन किया जो इन दोनों ग्रुप से डिफरेंट था। The policy of standing away from alliance should not be considered isolation और न्यूट्रलिटी। अब जो लोग नैम के क्रिटिक्स रहे, जो लोग आलोचक रहे नैम के, उन लोगों ने बताया कि ये आइसोलिज्म को बिलोंग करती है और न्यूट्रलिटी को बिलोंग करती है। तो अब ये दो जो शब्द हैं, आइसोलिज्म और न्यूट्रलिटी, इन दोनों चीज़ों को हम लोग समझेंगे कि इसका मतलब क्या है। तो आइए समझते हैं कि isolism means aloof from world affairs, यानी कि वर्ल्ड में जो हो रहा है, पॉलिटिकल घटनाएं जो हो रही हैं वर्ल्ड्स में, उससे अपने आप को अलग कर लेना ही आइसोलेशन है। तो क्या ये जो ग्रुप नैम है ये एक आइसोलेटेड ग्रुप है, ये आइसोलिज्म को मानता है, ये एक बिल्कुल डिफरेंट है, अलग है, आइसोलेशन में रहना, इसको पॉलिटिकल जो भी काम हो रहे हैं वर्ल्ड में, जो एक्टिविटीज़ चल रही हैं, क्या उससे इसको कोई मतलब नहीं है? तो आइए समझते हैं इसको। But non aligned countries including India played an active role in mediating between the two rivals allies to maintain peace and stability. अब हम लोग देखते हैं कि ये अलग तो बिल्कुल नहीं था, कैसे इसको इन बातों से हम लोग प्रूफ कर सकते हैं कि जो नॉन अलाइंड कंट्री थे इंक्लूडिंग इंडिया, उसने एक्टिव रोल प्ले किया क्या, किस बात के लिए? जैसे कोरिया में इंडिया ने मेडिएटेशन का, मीडिएटर का रोल प्ले किया और उन, उनके बीच जो विवाद कोरिया में चल रहा था, यानी यूएस और सोवियत यूनियन के ग्रुप के बीच जो विवाद कोरिया में चल रहा था, उसको इंडिया ने रिजॉल्व किया and India was a non aligned country. तो ये कहना कि उसको वर्ल्ड पॉलिटिक्स से कोई मतलब नहीं था, वो एक आइसोलेटेड ग्रुप है, उसको वर्ल्ड में जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं पॉलिटिकल उससे कोई मतलब नहीं है। तो ये कहना बिल्कुल नैम के लिए गलत थी बात कि नैम एक आइसोलेटेड ग्रुप है और जिसको पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ से कोई मतलब नहीं है। अब दूसरे दूसरे शब्द न्यूट्रलिटी को समझते हैं हम लोग कि non alignment is also not neutrality. ये एक न्यूट्रलिटी भी नहीं थी। कैसे? It neutrality के मतलब होता है कि it means policy of staying out of war, कि अपने आप को युद्ध के समय बिल्कुल अलग कर लेना कि अगर दो ग्रुप्स लड़ रहे हैं तो हमको मतलब नहीं है, तुम लोग लड़ो, और वो अलग हो जाए, न्यूट्रल हो जाए, उसको मतलब नहीं है। तो ये कहना कि वॉर नहीं लड़ना चाहता है यानी न्यूट्रल कंट्री है, नॉन अलाइन कंट्रीज जो है, non align countries is not is also not neutrality, it means policy of staying out of war, यानी कि लड़ाई से अपने आप को दूर रखना ही न्यूट्रलिटी है। तो आइए देखते हैं कि क्या नैम ग्रुप जो था उसके कंट्रीज ने कभी वॉर लड़े या नहीं लड़े। तो non align state including India were actually involve in wars for various reasons. बहुत बार इंडिया ने लड़ाई लड़ी, दो बार पाकिस्तान के साथ लड़ाई लड़ी, एक बार चाइना के साथ लड़ाई लड़ी। तो ये कहना कि इंडिया वॉर की स्थिति में न्यूट्रल है, ये कहना गलत होगा कि नॉन अलाइन कंट्रीज जो है वो एक न्यूट्रल कंट्रीज़ है और वो आइसोलेटेड कंट्रीज़ है, आइसोलिज्म को मानते हैं। ये कहना बिल्कुल नैम के लिए गलत बात है। और नैम के पावर को पूरे विश्व ने देखा, जाना कि जब दो सुपर पावर्स के बीच में कभी भी मीडिएशन की ज़रूरत पड़ी तो नैम ने उसे बखूबी निभाया है। तो बच्चों, उम्मीद है आपको चैलेंजेस ऑफ बाइपोलैरिटी समझ में आई होगी। तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.